हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का एक और नए ब्लॉग में। दोस्तों, पिछली वीडियो में हम आपको दिव्या भारती जी का जो बंगला है वो दिखाया था और आज के इस वीडियो में आपको मैं वो घर दिखाने वाला हूँ, वो बिल्डिंग दिखाने वाला हूँ जहाँ से गिर के जो है दिव्या भारती की मौत हुई थी। और वो मौत था या फिर दोस्तों वो किसी साजिश के तहत उसको मारा गया था, ये सब मैं आपको बताऊंगा कि उनके पीछे की क्या कहानी थी, उनकी मौत कैसे हुई और उनका फिल्मी करियर के बारे में भी आप, आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों आप ये वीडियो पूरा देखिए और अगर आप पहली बार चैनल पर आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दीजिए और वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। चलिए दोस्तों फटाफट शुरू करते हैं।
दोस्तों ये सामने जो आप बिल्डिंग देख रहे हैं ना, इसी बिल्डिंग से गिर के बॉलीवुड की अभिनेत्री दिव्या भारती जी की जो है मौत हो गई थी। तो दोस्तों उस रात क्या हुआ था, उनकी मौत कैसे हुई थी, कैसे गिरे वो, वो सब मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको इस बिल्डिंग का लोकेशन बता देता हूं कि दिव्या भारती जी जहां से गिरे थे तो ये बिल्डिंग जो है कहाँ पे मुंबई में स्थित है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ ये मुंबई के वर्सोवा इलाके में है और इस बिल्डिंग का नाम है तुलसी अपार्टमेंट। और दोस्तों जो आपको मैं पिछली वीडियो में बताया था वो बंगला जिसमें दिव्या भारती जी रहती थी और भी उस टाइम में जो है उन्नीस सौ बिरानवे ईस्वी में खरीदी हुई थी वो बंगला, तो उस बंगले को फिलहाल बेच दिया गया है एक बिजनेसमैन के हाथे। तो वो जो उनका बंगला वो जुहू में स्थित है और ये जो तुलसी अपार्टमेंट है जहाँ से गिर के उनकी मौत हुई थी ये मुंबई के वर्सोवा एरिया में स्थित है। अब दोस्तों मैं सबसे पहले आपको इस ये जो तुलसी अपार्टमेंट है इसके बारे में बता दूं तो दोस्तों तुलसी अपार्टमेंट आप देखेंगे ना, यहाँ देखिए सामने बहुत सारा पेड़ लगा हुआ है, इसलिए मैं दूर से वीडियो कवर कर रहा हूँ। तो इसी के दोस्तों पांचवा जो फ्लोर है ना, ये पांचवा वाला सबसे टॉप सबसे टॉप वाला जो फ्लोर है उस पर दिव्या भारती जी रहा करती थी और उसी पांचवें फ्लोर से गिर के जो है दिव्या भारती की मौत भी हुई थी। यहाँ पे मैं आपको जूम करके दिखाने की कोशिश करता हूँ, ये देख सकते हैं आप। दोस्तों उस टाइम में जो है इस घर का कलर भी सेम ऐसा ही था जैसा अभी आप देख रहे हैं, लेकिन इस इस घर का जो है वो रिपेयरिंग हुआ है, कलर भी कराया गया है, लेकिन सेम वही कलर कराया गया दोबारा से। और जब दिव्या भारती जी की गिर के मौत हुई थी उस टाइम में ये खिड़की के बाहर आप जो देख रहे हैं ये लोहे का जो लगा हुआ है ये नहीं लगा हुआ था, पूरा जो है खिड़की वो बालकनी जो है ऐसे खुला था और तभी जो है दिव्या भारती जी की वहाँ से गिर के पाँचवें फ्लोर से गिर के जो है नीचे गिरे थे और उसके बाद उनकी मौत हो गई थी। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं पाँच अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी को इसी तुलसी अपार्टमेंट के पाँचवें फ्लोर से गिर के दिव्या भारती जी की मौत हुई थी। दोस्तों ये जो बिल्डिंग है ना तुलसी अपार्टमेंट, ये काफ़ी जर्जर हालत में है, जैसा कि आपको दिख भी रहा होगा दोस्तों, बहुत ही पुराना बिल्डिंग है, उस टाइम का बिल्डिंग है और बहुत ही जर्जर है। बीएमसी ने इस बिल्डिंग को नोटिस भी दिया है खाली कराने का, लेकिन लोग जो है अभी भी इस बिल्डिंग में रह रहे हैं। और जो पाँचवें फ्लोर है जिस पे दिव्या भारती जी रहती थी, अभी उस पर कोई और रह रहा है। दिव्या भारती जी के बारे में बता दूं दोस्तों, दिव्या भारती जी सबसे कम उम्र में जो है बॉलीवुड में कदम रखने वाली अभिनेत्री थी। वो 16 साल की उम्र में ही वो फिल्मी लाइन में आ चुकी थी और उनकी पहली फिल्म की बात करेंगे तो उन्होंने फिल्मों में जो है डेब्यू किया था उन्नीस सौ नब्बे में बॉबली राजा, जो कि एक तेलुगु फिल्म था।
और दोस्तों अगर बॉलीवुड डेब्यू की बात करेंगे तो उन्नीस सौ बिरानवे में आई थी उनकी एक फिल्म दिल का क्या कसूर। इस फिल्म से उन्होंने बॉलीवुड में डेब्यू किया था, लेकिन उनको असली पहचान इसी साल आई फिल्म उन्नीस सौ बिरानवे में विश्वात्मा फिल्म से मिला था। विश्वात्मा फिल्म में एक गाना था दोस्तों, सात समुंदर पार। इस गाने को लोगों ने काफ़ी पसंद किया और दोस्तों दिव्या भारती जी सबके दिलों पर राज करने लगी थी। ये आप समझ लीजिए दोस्तों कि वो जो है सिर्फ 19 साल की एज में 20 से ज़्यादा फिल्मों में काम कर चुकी थी और उनके मरने के बाद भी उनका जो है तीन फिल्म रिलीज हुआ था। तो दोस्तों आप समझ सकते हैं अगर आज दिव्या भारती जी रहती तो कम से कम 500 तो फिल्में ज़रूर कर ली होती। दिव्या भारती की शादी की बात करेंगे तो दोस्तों दिव्या भारती का जो फिल्मी करियर है वो सिर्फ तीन साल का था और दिव्या भारती जो है वो फिल्म डायरेक्टर और प्रोड्यूसर साजिद नाडियावाल से शादी की थी दस मई उन्नीस सौ बानवे को। इस शादी करने के लिए दिव्या भारती ने अपना धर्म जो है वो इस्लाम कबूल कर लिए थे और अपना नाम भी दिव्या भारती से दोस्तों वो सना नाडियावाला भी किए थे। दोस्तों एक वक्त पर बॉलीवुड की सबसे बड़ी एक्ट्रेस में गिनी जाने वाली दिव्या भारती ने बेहद कम उम्र में अपनी अलग पहचान बना ली थी। वो अपनी खूबसूरती, मासूमियत और टैलेंट के जरिए लाखों दिलों पर राज करती थी। उनका जन्म 25 फरवरी 1974 को हुआ था और 5 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को वो दुनिया को अलविदा कह के चली गई। दिव्या भारती की मौत इंडस्ट्री के साथ साथ पूरे देश के लिए एक बड़ा सदमा बनकर आई थी। उनकी मौत को लेकर आज भी, आज भी कहा जाता है कि ये आत्महत्या थी या फिर मर्डर, ये कहना मुश्किल है। ये गुत्थी आज तक सुलझ नहीं पाई है। अब दोस्तों मैं आपको ये बता देता हूँ कि दिव्या भारती की मौत कैसे हुई थी, उस रात क्या हुआ था। तो दोस्तों आपको बता दूं, दिव्या भारती मौत के वक्त महज जो है वो सिर्फ 19 साल की थी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दिव्या भारती की मौत अपार्टमेंट की खिड़की से गिरकर हुई थी। बताया जाता है कि उस रात दिव्या भारती अपने दोस्तों के साथ पार्टी कर रही थी। पार्टी से ब्रेक लेकर वो लिविंग रूम की खिड़की पर आकर बैठी और वहां से नीचे गिर गई। दिव्या पांचवीं मंजिल के ग्राउंड फ्लोर पर गिरी थी। इसके बाद वहां पर मौजूद लोग उन्हें गंभीर हालत में जैसे तैसे अस्पताल लेकर पहुंचे, लेकिन इलाज के दौरान उनकी मौत हो गई थी। इसके बाद दोस्तों काफ़ी जो है जांच हुआ, लेकिन उन्नीस सौ अंठानवे में मुंबई पुलिस ने ये केस बंद कर दिया। दोस्तों आपको क्या लगता है, दिव्या भारती की मौत आत्महत्या थी या फिर साजिश? कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर भी कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।